Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है rupees 2100 is lent at compound interest of 5% per annum for two years, find the amount after two years. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, जो अमाउंट है 2500, ये बेसिकली किसकी वैल्यू है, ये प्रिंसिपल की वैल्यू है। कैसे पता चलेगी? Is lent at compound interest, मतलब ये लेंट लेंट करा गया है, दिया हुआ है, मतलब तो ये बेस हो गया, प्रिंसिपल अमाउंट हो गई। और ये किसका क्वेश्चन है, Compound Interest है या सिंपल इंटरेस्ट है? ये बेसिकली Compound Interest का क्वेश्चन है, ठीक है। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी है, 5% है, और टाइम पीरियड टू, टू ईयर्स का दे रखा है। तो अपन को बेसिकली फाइंड आउट करना है दो साल के लिए अगर ये अमाउंट किसको देते हो पाँच परसेंट पर एनम से, तो फिर आपको टोटल अमाउंट कितना मिलेगा, अमाउंट की वैल्यू अपन को फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम आंसर में जो जो सारा डेटा डेटा दे रखा है क्वेश्चन के अंदर वो लिखेंगे। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितना दे रखा है, 2100, राइट। और नेक्स्ट चीज़ क्या है, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड कितना है, 2 ईयर्स, ठीक है। Then rate of interest, rate of interest कितनी है अपनी, 5% Per annum, राइट। अब, अब हमको क्या फाइंड आउट करना है, अपन को बेसिकली अमाउंट कैलकुलेट करना है। तो अमाउंट कैसे कैलकुलेट करेंगे, Compound Interest के अंदर अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, amount is equals to principal into one plus R divided by hundred to the power of N. ये अपना बेसिकली फॉर्मूला है, ठीक है। अब अपन सारा डेटा अपन को पता है, अपन सब्स्टिट्यूट करेंगे, अपन को आंसर मिलेगा। Amount is equals to principal की वैल्यू क्या है, 2100 इंटू वन प्लस आर की वैल्यू क्या है, 5 divided by hundred to the power of N. N basically क्या होगा आपका, ईयर्स, कितने ईयर्स है, 2 ईयर्स है। तो ये हो जाएगा amount is equals to 2100 into, इसको आप कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, आप इसका एलसीएम ले लेंगे, कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा 105 divided by hundred to the power of 2, ठीक है। इसको आगे फर्दर करेंगे, ये हो जाएगा amount is equals to 2100 into hundred and five into hundred and five, मतलब hundred and five to the power of two कितना होगा, eleven thousand twenty five, eleven thousand twenty five divided by ये क्या है, हंड्रेड, हंड्रेड, हंड्रेड स्क्वायर कितना होगा, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, ठीक है। जब आप इसको फर्दर करेंगे तो आपको अमाउंट की वैल्यू कितनी मिलेगी, amount is equals to rupees two thousand three hundred fifteen, two thousand three hundred fifteen point two five, ठीक है। सो आपकी अमाउंट की वैल्यू बेसिकली है two thousand three hundred fifteen point two five. So this is your answer.